पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। क्या चाचा और भतीजा विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी को डरा रहे हैं? प्रेशर पॉलिटिक्स है और बार्गेनिंग पावर मजबूत हो, इसके लिए बीजेपी को डराया जा रहा है, बीजेपी को चेताया जा रहा है। क्या ये खेल एनडीए में हो रहा है? और कौन चाचा भतीजा? हम चिराग पासवान और pashupati paras की बात नहीं कर रहे हैं, हम तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार की बात भी नहीं कर रहे हैं। हम अगर चाचा भतीजा की बात कर रहे हैं तो हम चिराग पासवान और नीतीश कुमार की बात कर रहे हैं। दोनों चाचा भतीजा हैं, नीतीश कुमार चाचा ही हैं, चिराग पासवान पैर छूते हैं और तब भी पैर छूते रहे जब चिराग पासवान और नीतीश कुमार के बीच कड़वाहट थी। अब तो सब कुछ ठीक लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक हो गया है दोनों के बीच। तो जाहिर तौर पर चिराग पासवान और नीतीश कुमार क्या बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी की मुश्किल इसलिए बढ़ा रहे हैं ताकि बीजेपी को, बीजेपी पर नकेल कसी जा सके, सीट बंटवारा बिल्कुल ठीक से हो सके और जो डिमांड हो सीटों की वो पूरी हो सके, भारतीय जनता पार्टी को कम सीटों पर समेटा जा सके। क्या ये सारी चीजें हैं? और सवाल यह भी है कि अगर भारतीय जनता पार्टी को केंद्र में अपनी सरकार बनाए रखने के लिए चिराग पासवान के पांच सांसदों की जरूरत और नीतीश कुमार के बारह सांसदों की जरूरत है, तो बिहार में भारतीय जनता पार्टी को इस बार बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, इस बार बड़ा समझौता करना पड़ेगा। और भारतीय जनता पार्टी जिस अनुपात में विधानसभा की सीटों पर लड़ती रही है, इस बार उतनी बड़ी हिस्सेदारी भारतीय जनता पार्टी को नहीं मिलेगी। यह भी बड़ा सवाल है भारतीय जनता पार्टी को लेकर। देखिए, दो हज़ार पच्चीस में बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं और ये मियाद तब है जब तय समय पर चुनाव होंगे। बिहार में अगर तय समय पर विधानसभा के चुनाव होंगे तो दो हज़ार पच्चीस में होंगे, नहीं तो कहा यह जा रहा है कि दो हज़ार पच्चीस के नवंबर में तय समय पर होंगे, नहीं तो दो हज़ार पच्चीस के शुरुआत में फरवरी मार्च महीने में भी विधानसभा के चुनाव हो सकते हैं। तो जाहिर है तय समय पर हो, तय समय से पहले हो, लेकिन चुनाव में लंबा वक्त नहीं है, बहुत वक्त नहीं है तैयारियों के लिहाज से। और सीटों का मसला बड़ा महत्वपूर्ण मसला होता है, बड़ा पेचीदा मसला होता है। चिराग पासवान की दिक्कत यह है, उनकी चिंता की वजह यह है कि पिछली पिछली बार उनको पच्चीस सीटों से ज्यादा नहीं दी जा रही थी। बिहार विधानसभा में उनको पच्चीस सीटें मिल रही थी सीटों की हिस्सेदारी में। चिराग पासवान को यह मंजूर नहीं हुआ और वो एनडीए से अलग हो गए। हालांकि कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी की सह पर उन्होंने एनडीए से अलग होने का खेल किया और फिर नीतीश कुमार को 43 सीटों पर निपटा दिया। ये बात जेडीयू के भी बड़े नेता कहते रहे हैं। तो खैर, चिराग पासवान को 25 सीटों से ज्यादा एनडीए में नहीं दी जा रही थी। दूसरी तरफ इस बार नीतीश कुमार की चिंता यह है कि उनको 60 से 70 विधायक कम से कम चाहिए। 70-80 विधायकों का टारगेट है नीतीश कुमार का, और ये तब होगा जब नीतीश कुमार 120 सीटें लड़ेंगे या उससे ज्यादा सीटें लड़ेंगे। 120 से कम पर नीतीश कुमार मानेंगे ऐसा लगता नहीं है बिल्कुल। आ, ये बात जो निकल कर सामने आती रही है राजनीति के अंदर खाने से कि कम से कम 120 या 140 सीटों पर नीतीश कुमार लड़ना चाहते हैं। 140 तो संभव नहीं है, लेकिन 110 से 120 सीटों पर नीतीश कुमार कम से कम विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। चिराग पासवान भी 50 सीटों की डिमांड है उनकी। जब झारखंड विधानसभा चुनाव में वो 28 सीटें मांग रहे हैं तो 40-50 सीटों पर वो भी लड़ना चाहते हैं। और इसीलिए चाचा और भतीजे ने, नीतीश कुमार ने और चिराग पासवान ने, दोनों ने कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी पर अभी से प्रेशर बढ़ाना शुरू कर दिया है। अभी से कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल वार शुरू हो गया है, मनोवैज्ञानिक लड़ाई शुरू हो गई है। बीजेपी को अभी से चिंताएं, टेंशन देनी शुरू कर दी है नीतीश कुमार और चिराग पासवान ने, और ताकि बार्गेनिंग पावर मजबूत हो विधानसभा चुनाव को लेकर, विधानसभा चुनाव में सीटें ज्यादा मिले। अब देखना होगा भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान और नीतीश कुमार के खेल में कितना फंसती है, फंसती भी है कि नहीं फंसती है। और जब लोक विधानसभा का चुनाव नजदीक आता है तो चिराग पासवान को कितनी सीटें मिलती हैं, नीतीश कुमार को तो उतनी सीटें मिल जाएंगी जितना नीतीश कुमार चाहेंगे या उसके आसपास की सीटें मिल जाएंगी। भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी है, नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी नहीं खोना चाहती, चिराग पासवान को खोना चाहती है कि नहीं खोना चाहती है, इसके बारे में कोई गारंटी नहीं दे सकते। जिस तरह से pashupati paras को बीजेपी भाव दे रही है, ऐसा लगता है कि चिराग पासवान को लेकर वो बहुत बेपरवाह है और चिराग पासवान को बीजेपी ने अब हल्के में लेना शुरू कर दिया है। हालांकि कभी नीतीश कुमार ने भी चिराग पासवान को हल्के में लिया था, बहुत भारी पड़ गया था। तो चिराग पासवान का अभी जलवा बहुत कम नहीं हुआ है, अभी उनका जलवा बरकरार है और बीजेपी अगर हल्के में लेगी तो जाहिर तौर पर विधानसभा चुनाव में नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि चिराग पासवान किस तरह की रणनीति तैयार करते हैं, किस तरह से उन्होंने 2020 में किया और जो क्या गारंटी है कि जो 2020 में किया वो 2025 में नहीं करेंगे। तो इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।